पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस का जो विज्ञापन है, ये जारी हो चुका है। हम इसको डिटेल में देख लेते हैं, कितने पद हैं, योग्यता क्या है और सिलेबस क्या है। इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पर हम देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस में पुरुषों एवं महिलाओं के लिए आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर पे बैंड बावन सौ और दो हज़ार यहाँ पर क्या हो जाएगा, बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे दो हज़ार नए वेतनमान में वेतन मैट्रिक्स रुपये इक्कीस सौ इक्कीस हज़ार सात सौ के अंतर्गत निम्नलिखित निम्न रिक्त पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। यहाँ पर पदों की संख्या दी गई है, यहाँ पर श्रेणी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अगर हम कुल पदों की बात करें तो जो कुल पद हैं छः क्या हो जाएंगे, साठ हज़ार दो सौ चौवालीस। कितने? साठ हज़ार दो सौ चौवालीस। बहुत बड़ी Vacancy है, आप सभी के लिए बहुत अच्छा अवसर है। और यहाँ पर हम देख लेते हैं आरक्षी नागरिक पुलिस के पद पर भर्ती हेतु पुलिस एवं महिला अभ्यर्थी पात्र होंगे। परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित की जा सकती है। भर्ती किसी भी समय या भर्ती के किसी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त, निरस्त की जा सकती है। इसके बाद हम यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो डेट है, महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं, इनको देख लेते हैं। आवेदन की समय सारणी, यहाँ पर क्रम संख्या देखेंगे, यहाँ पर विवरण और यहाँ पर दिनांक यानी तिथि देखने के लिए मिल जाएगी। ऑनलाइन आवेदन यानी शुल्क जमा प्रारंभ होने की तिथि जो है सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस है और ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि क्या है, सोलह जनवरी दो हज़ार चौबीस। और शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि जो है अठारह अठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस है। शुल्क अगर हम देखें तो आवेदन शुल्क जो है चार सौ रुपये है, चार सौ रुपये मात्र। आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर अर्हता यानी जो योग्यताएं हैं, ये राष्ट्रीयता यानी भर्ती के लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी जो है भारत का नागरिक हो या, या, या आगे तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में स्थायी निवास के अभिप्राय से पहली जनवरी उन्नीस सौ बासठ के पूर्व आया हो या भारतीय उद्भव का ऐसा व्यक्ति हो जिसने भारत में स्थायी निवास करने के अभिप्राय से पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका या किसी पूर्व अफ्रीकी देश, केनिया, युगांडा और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया, पूर्ववर्ती तंजानिया और जांजीबार से प्रव्रजन किया हो। इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम यहाँ पर आगे देख लेते हैं। आप चाहे तो वीडियो को रोक कर भी पढ़ सकते हैं। हम शैक्षिक अर्हता देख लेते हैं। शैक्षिक अर्हता यानी भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता होनी आवश्यक है। टिप्पणी यहाँ पर आप पढ़ लेंगे। आगे हम देख लेते हैं, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात यह है कि D O E A C C और या फिर N I E L T society से कंप्यूटर में ओ स्तर का प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो या प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर का कोर का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, यानी एनसीसी का। आगे हम देख लेते हैं, आयु जो है, यहाँ पर पुरुष अभ्यर्थी ने दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो या बाईस वर्ष की आयु, बाईस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात अभ्यर्थी को जो जन्मतिथि है दो जुलाई 2001 से पूर्व तथा एक जुलाई 2005 के बाद का नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। आगे हम देख लेते हैं, इन सभी का आप देख लीजिएगा। वीडियो को अगर पूरा बताएंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा और इसमें 26 पेज की ये पूरे नोटिफिकेशन है। इसको आप अगर डाउनलोड करना चाहें तो टेलीग्राम चैनल पर मैं इसको डाल दूंगा अभी, वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। यानी और आप चाहें तो इसको इसके इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बाद भी पढ़ सकते हैं। CHANDRASTUDYPOINT के टेलीग्राम चैनल पर मैं इसे भेज दूंगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे हम देख लेते हैं, यहाँ पर आप देख पाएंगे लिखित परीक्षा होगी। ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन पत्र प्रथम दृष्टया सही पाए जाएंगे से ऑनलाइन ऑफलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। यानी आपकी जो परीक्षा है ऑफलाइन होगी। लिखित परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न रखा जाएगा और लिखित परीक्षा 300 अंकों की होगी, जिसकी समयावधि यानी दो घंटे का टाइम होगा इसका। और इस लिखित परीक्षा में निम्नलिखित चार विषय होंगे: सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता तथा मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि एवं तार्किक क्षमता। अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा में गलत उत्तर देने के लिए ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। इस लिखित परीक्षा में कुल 150 प्रश्न होंगे, जिनमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक निर्धारित हैं। आरक्षी भर्ती की नियमावली के अनुसार उक्त भर्ती में अभ्यर्थियों को प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.5 ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। आगे हम देख लेते हैं, यह लिखित परीक्षा ओएमआर आधारित परीक्षा प्रणाली के अनुसार संपन्न कराई जाएगी। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम परिशिष्ट एक पर संलग्न है। यहाँ पर आप देख पाएंगे सारी चीज़ें। और हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वही चीज़ें आपको बताएंगे, बाकी आप वीडियो को रोककर भी देख सकते हैं। लिखित परीक्षा ओएमआर उत्तर पत्रक पर होगी। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर हेतु तो चार विकल्प होंगे। अभ्यर्थी को उनमें से किसी एक विकल्प को चुनना है, प्रश्न जो प्रश्न का सही उत्तर हो। ओएमआर उत्तर पत्रक की तीन प्रतियां होंगी, जिनमें से मूल प्रति बाह्य एजेंसी, द्वितीय प्रति बोर्ड तथा तृतीय प्रति अभ्यर्थी को होगी। अभ्यर्थी द्वारा मूल प्रति अपने साथ ले लेकर चले जाने पर उसका अभ्यर्थन स्वतः निरस्त समझा जाएगा। लिखित परीक्षा अभिलेखों के समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण एवं तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा के प्रवेश पत्र यथासंभव बोर्ड की वेबसाइट, जो भी वेब, बोर्ड की वेबसाइट है यहाँ पर आप देख पाएंगे, एच टी टी यहाँ पर देखेंगे U P P B P B dot G O V dot in पर उपलब्ध होंगे, जहां से अभ्यर्थी उसे स्वयं डाउनलोड कर सकेंगे। यानी जब भी इसका प्रवेश पत्र आएगा उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूंगा और प्रवेश पत्र कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं स्वयं से, ये भी आप देख पाएंगे।
हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर अभिलेखों की जो समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण ये भी आप देख पाएंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर आप पढ़ पाएंगे। इसके अलावा हम आगे देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये सारे। और यहाँ पर महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम शारीरिक मानक निम्नवत हैं, यहाँ पर आप सारी चीज़ें देख पाएंगे। यानी जो न्यूनतम ऊंचाई है सामान्य एवं सामान्य अन्य पिछड़े वर्गों तथा अनुसूचित जातियों की महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए और अनुसूचित जनजातियों की महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई जो है एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। वजन की बात करें तो 40 ग्राम, और ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। आगे हम देख लेते हैं और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं ये सारी। और आयु की हम अगर बात करें तो यहाँ पर आयु हम बता चुके हैं, आप वीडियो को रोककर भी देख सकते हैं। और ई डब्ल्यू एस के लिए भी आरक्षण यहाँ पर दिया गया है। ई डब्ल्यू एस का प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पर आप देख पाएंगे, ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थी जिनके परिवार की समस्त स्रोतों से आय जो है वेतन, कृषि, व्यापार एवं व्यवसाय आदि से आवेदन करने के वर्ष के पूर्व की आय आठ लाख रुपए से कम है और जो आर्थिक रूप से कमजोर है, कमजोर वर्गों ई डब्ल्यू एस के को जो है दस प्रतिशत का लाभ दिए जाने संबंधी उत्तर प्रदेश शासन की अधिसूचना संख्या एक पाँच सात सात सेव सात नौ, यहाँ पर आप सारी चीज़ों को देख पाएंगे। और जिन अभ्यर्थियों द्वारा ई डब्ल्यू एस श्रेणी के अंतर्गत आवेदन किया जा रहा है उनके द्वारा आवेदन की अंतिम तिथि से पूर्व निर्गत व आवेदन करने से वित्तीय वर्ष अर्थात वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस हेतु मान्य ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र धारित किया जाना अनिवार्य है। उपयुक्त प्रमाण पत्र के अभाव में अभ्यर्थी को इस आरक्षण का लाभ अनुमान्य अनुमन्य जो है नहीं होगा। आगे हम देख लेते हैं, ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। वीडियो को आप चाहे तो रोक कर भी देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस की, यानी जो आपका पाठ्यक्रम है क्या होगा ये हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम पाठ्यक्रम की बात कर लेते हैं पहले। इन सभी को आप चाहें तो वीडियो को रोककर भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम जो है, सामान्य ज्ञान, इसमें क्या क्या पूछा जाएगा आपसे। सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति, भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नगरीकरण, भारत का भूगोल तथा विश्व का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशिष्ट जानकारी, उत्तर प्रदेश में राजस्व, पुलिस व सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था, मानवाधिकार, आंतरिक सुरक्षा तथा आतंकवाद, भारत और उसके पड़ोसी देशों के बीच संबंध, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के सम सामयिक विषय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन, विमुद्रीकरण और उसका प्रभाव, साइबर क्राइम, वस्तु एवं सेवा कर, पुरस्कार और सम्मान, देश, राजधानी, मुद्राएं, महत्वपूर्ण दिवस, अनुसंधान एवं खोज, पुस्तक और उनके लेखक, सोशल मीडिया कम्युनिकेशन। और उसके बाद हम बात करेंगे हिंदी में आपसे क्या पूछा जाएगा, यानी जनरल हिंदी में। हम अभी बात कर चुके हैं जनरल नॉलेज की। इसके अलावा सामान्य हिंदी यानी जनरल हिंदी में क्या पूछा जाएगा आपसे, हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं, हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान, हिंदी वर्णमाला, तद्भव तत्सम पर्यायवाची, विलोम शब्द, अनेकार्थक वाक्यांशों के वाक्यांशों के स्थान पर एक शब्द, समरूपी भिन्नार्थक शब्द, अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करना, लिंग वचन कारक, सर्वनाम विशेषण, क्रिया काल, वाच्य, अपव्यय, अपसर्ग, उपसर्ग जो है उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, विराम चिन्ह, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, रसछंद, अलंकार आदि, अपठित बोध, प्रसिद्ध कवि, लेखक एवं उनकी प्रसिद्ध रचनाएं, हिंदी भाषा में पुरस्कार विविध। ये कुछ बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण सिलेबस में हिंदी में पूछा जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता, numerical and and mental ability. और उसके बाद संख्यात्मक योग्यता में यानी न्यूमेरिकल एबिलिटी में क्या पूछा जाएगा आपसे, संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम। उसके बाद सरलीकरण, दशमलव और भिन्न, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और lowest common factor, lowest common multiple, और रेशियो एंड प्रीपोर्शन, अनुपात और समानुपात, प्रतिशतता, लाभ हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, भागीदारी औसत, समय कार्य, समय दूरी, सारणी और ग्राफ, मेंसुरेशन, अंक गणितीय संरचना, संगणना व अन्य विश्लेषणात्मक कार्य विविध। और उसके बाद मानसिक योग्यता में आपसे पूछा क्या जाएगा, मानसिक योग्यता में मेंटल एबिलिटी में क्या पूछा जाएगा आपसे, तार्किक आरेख, उसके बाद संकेत संबंध विश्लेषण, प्रत्यक्ष ज्ञान, शब्द रचना परीक्षण, अक्षर और संख्या श्रृंखला, और उसके बाद शब्द और वर्णमाला में आंशिक समरूपता, व्यवहारिक ज्ञान परीक्षण, दिशा ज्ञान परीक्षण, आंकड़ों का तार्किक विश्लेषण, प्रभावी तर्क, अंतर्निहित भावों का विनिश्चय करना। इसके अलावा आगे जो है यहाँ से आपकी मानसिक अभिरुचि की बात की जाएगी। मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि एवं तार्किक क्षमता की संबंधित आपका जो सिलेबस रखा गया है, इसमें क्या पूछा जाएगा आपसे, मानसिक अभिरुचि में हम देख लेते हैं निम्नलिखित के दृष्टिकोण प्रति दृष्टिकोण दृष्टिकोण और जनहित, कानून एवं शांति व्यवस्था, सांप्रदायिक सद्भाव, अपराध नियंत्रण, विधि का शासन, अनुकूलन की क्षमता, और उसके बाद जो है व्यवसायिक सूचना बेसिक स्तर की और पुलिस प्रणाली, समकालीन पुलिस मुद्दे एवं कानून व्यवस्था, व्यवसाय के प्रति रुचि, मानसिक दृढ़ता, अल्पसंख्यकों एवं अल्प अधिकार वालों के प्रति संवेदनशीलता, लैंगिक संवेदनशीलता, और इसके बाद जो है बुद्धिलब्धि यानी आईक्यू से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे।
इसमें जो है संबंध व आंशिक समान समानता परीक्षण, असमान को चिन्हित करना, श्रृंखला पूरी करने का परीक्षण, संकेत लिपि और सांकेतिक लिपि को समझना, दिशा ज्ञान परीक्षण, रक्त संबंध, वर्णमाला पर आधारित प्रश्न, समय क्रम परीक्षण, आरेख, वेन आरेख और चार्ट सदस्य परीक्षण, गणितीय योग्यता परीक्षण, क्रम में व्यवस्थित करना। और इसके बाद जो है पूछा जाएगा आपसे तार्किक क्षमता यानी रीजनल रीजनिंग एबिलिटी यानी समरूपता, समानता, भिन्नता, खाली स्थान भरना, समस्या को सुलझाना, विश्लेषण निर्णय, निर्णायक क्षमता, दृश्य स्मृति, विभेदन क्षमता, पर्यवेक्षण, संबंध, अवधारणा, अंकगणितीय तर्क, शब्द और आकृति वर्गीकरण, अंकगणितीय श्रृंखला, अंकगणितीय संख्या श्रृंखला और उसके बाद जो अमूर्त विचारों व प्रतीकों तथा उनके संबंधों के संबंधों से सामंजस्य की क्षमता। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी आपके सिलेबस से संबंधित, महत्वपूर्ण डेट से संबंधित। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट जरूर करिएगा। इसके जो इस पाठ्यक्रम से संबंधित समय समय पर जीके से संबंधित इस समय सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें संडे और सैटरडे को आपको दो वीडियो मिलते हैं, जिसमें हर वीडियो में दस क्वेश्चन होते हैं और उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण पॉइंट आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसीलिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपकी बेहतर तैयारी हो सकती है इन सभी वीडियोस की। आप चाहें तो नोट्स बना सकते हैं, उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और स्क्रीन पर भी आप इस समय देख पा रहे हैं। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।